किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। गन्ने के उत्कृष्ट प्लाट हम आपको आज इस वीडियो में दिखाएँगे, जो काफ़ी अच्छे प्लाट हैं। थोड़ा थोड़ा सा हम ये बताएँगे भी कि ये प्लाट किस तरीके से किए जा सकते हैं। किसान भाइयों, जब हम खेत की तैयारी गहरी जुताई करके करते हैं तो गन्ने की जड़ें गहराई तक जाती हैं, पोषक तत्व नीचे से मिलते रहते हैं, सब सॉइल मॉइस्चर, सब सॉइल अवेलेबल न्यूट्रिएंट्स पौधे को मिलते हैं, जड़ें दूर तक जाती हैं, नहीं राइजोस्फीयर बढ़ता है, जिसके कारण इस तरह की क्रॉप होती है। अगर टिलर्स ज़्यादा भी हैं तब टिलर्स हेल्दी रहते हैं, अगर आपने खेत की गहरी जुताई की हुई है। इसके अलावा किसान भाइयों, बीज का बहुत महत्व है। बीज का शोधन करके बीज बोएँ, बीज का जो एक तिहाई ऊपर का भाग है उसकी बुआई करें, तेज हथियार से काट कर तब बीज की बुआई करें, ताज़ा बीज प्रयोग में लाएं। इसके साथ में जो गोबर की सड़ी खाद है या हरी खाद है, इसका प्रयोग अनिवार्य रूप से किसान भाई करें। जो प्लाट हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, इन प्लाटों में ढैंचा और सनई की जो हरी खाद है उसका प्रयोग किया गया है। अगर ढैंचा और सनई उगाने का समय आपके पास नहीं है तो गोबर की बेल रॉटन यानी पूरी तरीके से सड़ी हुई भुरभुरी खाद का प्रयोग करें, जिसमें सारे तत्व होते हैं, चाहे आपका कार्बन हो और चाहे नाइट्रोजन हो, फास्फोरस हो, पोटास, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल और सल्फर हो, और चाहे copper, manganese, iron, zinc, molybdenum, boron, यानी सोलह सत्रह प्रकार के सभी तत्व पाए जाते हैं। जब हम खाद देते हैं तो केवल खाद में मेजर जो हम न्यूट्रिएंट्स देते हैं, नाइट्रोजन देते हैं, फास्फोरस देते हैं, पोटास देते हैं, जिंक देते हैं, कभी बोरान देते हैं, लेकिन एक जो बैलेंस न्यूट्रिशन होना चाहिए वह तभी मिल पाता है जब हम कार्बनिक खादों का प्रयोग करते हैं, हरी खाद का प्रयोग। हरी खाद के प्रयोग से जो सॉइल की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी है वह भी सुधरती है। फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी क्या है कि सॉइल का भुरभुरापन, उसमें एरेशन कितना होगा, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी उसकी कितनी होगी, उसका पीएच कितना होगा, यानी हर तरीके से जो वातायन वातावरण पौधे की ग्रोथ के लिए मिलता है वह तभी मिल सकता है जब आप हरी खाद का प्रयोग अपने खेत में करते हों। किसान भाई, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का काफ़ी अच्छा रोल है। हमने आपको बताया होगा कि चाहे कॉम्प्लेक्स आप माइक्रोन्यूट्रिएंट्स यूज़ कर लें और चाहे इन हरी खादों से ही आप न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई कर दें, जो सस्ते भी पड़ते हैं। एक और महत्वपूर्ण बिंदु है कि आप ड्रेंचिंग ज़रूर करें, जैसे कि अगर सॉइल बार्न ऑर्गेनिजम्स हैं वह ख़त्म हो जाएं और साथ ही में अगर सीड प्लांट बचे हुए हैं तो वह भी ख़त्म हो जाए, जिससे कि जो क्रॉप की ग्रोथ हो, जो टिलरिंग हो, जर्मिनेशन हो, वो हेल्दी हो और क्रॉप आपकी अच्छी चल पाए। ये बहुत महत्वपूर्ण। पानी जब भी लगाएं खेत में ज़्यादा पानी ना लगाएं। इन प्लाटों में आप देखें नीचे की सारी पत्तियां हरी हैं, यानी अगर चौबीस पत्तियां निकली हुई हैं, आठ पत्तियां, दस पत्तियां निकली हुई हैं, तो सभी फोटोसिंथेसिस कर सकती हैं, सभी भोजन बना सकती हैं। और बहुधायत बहुतायत में देखा गया किसान भाई इतना पानी लगा देते हैं कि नीचे की पत्तियां सूख जाती हैं और केवल ऊपर की बढ़ती रहती हैं, जिसके कारण कल्ले पतले हो जाते हैं और मॉर्टलिटी आती है और गन्ना हमारा बेहतर नहीं हो पाता है। इन सारी बातों का अगर आप ध्यान रखें तो आप निश्चित तौर से बेहतर गन्ने का उत्पादन ले पाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।